फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स कि new moon, यस, अमावस्या पर आपके पर्सन आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं। New moon and full moon की energies ऐसी होती हैं जिनमें इमोशंस बहुत हाई होते हैं, ब्लास्ट हो रहे होते हैं। तो हम चेक करेंगे कि उनके मन में आपके लिए कैसे इमोशंस हैं, पॉजिटिव हैं, नेगेटिव हैं, एग्रेसिव हैं, नाराज़ हैं, या बहुत ज़्यादा उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स आ रही हैं, प्यार उमड़ रहा है। तो ये रीडिंग कोई भी ओपनली ओपन माइंड के साथ चेक कर सकता है या चेक कर सकती है। Reading collective, general and timeless है, क्योंकि न्यू new moon जो है एवरी मंथ आता है। Without much further ado let's get started. जब मैं डेक को शफल कर रही हूँ, अपने पर्सन का नाम तीन बार लें एंड कमेंट बॉक्स में उनके नाम का फर्स्ट लेटर या फिर लास्ट लेटर टाइप करें। ओके, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के ब्यूटीफुल से व्यूअर्स के ब्यूटीफुल से पार्टनर्स की फीलिंग्स क्या हैं new moon पर। आ गए हैं कार्ड्स और ये कार्ड्स आए हैं two of wands, seven of pentacles, oh sorry seven of wands, nine of wands, empress and nine of swords. Okay friends, मैं स्ट्रांगली यहाँ पर ये फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन, आपके पर्सन को अपनी गलतियों पर, अपनी गलतियों पर खुद पर ही गुस्सा आ रहा है। अभी तक जो जो मिस्टेक्स उन्होंने की है, जहाँ जहाँ उन्होंने गलतियाँ की हैं इस कनेक्शन में, वहाँ वहाँ आज की एनर्जी ऐसी है कि ये पर्सन उन गलतियों के बारे में सोचकर अपना खुद का ही सर पकड़ रहे हैं, अपने खुद के ही बाल नोच रहे हैं। इन्हें बाय हार्ट लगने लगा है कि यार मैंने ऐसे कैसे कर दिया, या मैंने ऐसे कैसे आपको जाने दिया, या कैसे आपको नाराज़ कर दिया, या कैसे मैं आपसे नाराज़ हो गया या हो गई। ये रीडिंग जेंडर बेस्ड नहीं है, तो आपके पर्सन की energies ऐसी हैं कि इन्हें अपनी गलतियों पर खुद पर ही गुस्सा आ रहा है। इनका मन कर रहा है कि ये अपना सर फोड़ दें, अपने बाल नोच लें, और वैसी energies हैं कि मन कर रहा है कि कहते हैं ना, जब इंसान को खुद ही पे गुस्सा आता है तो मन करता है कि खुद ही को तोड़ दो, वो energies इनकी हैं। new moon पर इन्हें गुस्सा तो आ रहा है, बट आप पर नहीं, खुद पर, अपनी गलतियों पर। ये पर्सन क्वाइट एंशियस रहने वाले हैं आज की नाइट। इन्हें फुल नाइट नींद नहीं आने वाली।
एंड ये सोचने वाले हैं कि कहाँ कहाँ इनसे क्या क्या मिस्टेक हुई हैं एंड अब कैसे इस कनेक्शन को पहले की तरह ब्यूटीफुल बनाया जा सकता है। आप में से बहुत सारे लोग सोलमेट से डील कर रहे हैं, चांसेस बहुत स्ट्रॉन्ग हैं एंड <clears throat> मैं स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन अब आपके साथ इमोशनल रीयूनियन में आ रहे हैं। उन्हें बाय हार्ट लग रहा है कि आप ही वो पर्सनालिटी हो जिसके साथ वो कंप्लीट हैं, सेटिस्फाइड हैं, रिलैक्स्ड हैं। इन्हें लगता है कि आप ही इनकी वाइफ हो और आप ही इनके हस्बैंड हो। आपके साथ ये कंप्लीट फैमिली और कंप्लीट लाइफ फील करते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स नाइन नाइन की energies हैं, डबल नाइन। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को एंजल नंबर्स 999 दिख भी रहे हों। तो इस new moon पर कार्मिक साइकिल आप दोनों के कनेक्शन में या आपके पर्सन की ज़िंदगी में जो भी चल रहा था वो ओवर होने को है, ठीक है। इस new moon पर वो साइकिल ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब आपके पर्सन को डेफिनेटली खुद पर गुस्सा आ रहा है और गिल्ट की energies में भी वो कहीं ना कहीं है। तो अब ये पर्सन खुद को सुधार कर इस कनेक्शन को सुधारने की पूरी की पूरी कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। सेवन ऑफ वैंड्स की energies है। ये इंसान ना वैसे तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम में ऑक्यूपाइड है, लेकिन स्टिल इनका अटेंशन और इनका फोकस सिर्फ और सिर्फ आप हैं। यहाँ पर हमारे पास फायर energies बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। एरीज, लियो, सैज। हो सकता है आप दोनों ही इन जोडियक साइन से डील करते हो या आप में से कोई एक के लिए ये जोडियक साइन बहुत इंपॉर्टेंट हो। ये इंसान आपको लेकर पैशनेट हो रहे हैं। इस पर्सन की you know जैसे जैसे ये new moon आगे बढ़ने वाला है, आपको लेकर सेक्सुअल डिज़ायर्स, इंटीमेसी की डिज़ायर्स, डेटिंग की डिज़ायर्स, आपको टच करने की डिज़ायर्स, आपको होल्ड और हग करने के डिज़ायर्स इनकी बढ़ने वाली हैं। एंड डेफिनेटली ये आपको बहुत स्टॉक करने वाले हैं। आपकी पिक्चर, आपके स्टेटस, आपके प्रोफाइल, आपकी वीडियोस को बहुत ज़्यादा वॉच करने वाले हैं। आपकी चैट को अगेन एंड अगेन रीड करने वाले हैं। इमीडिएटली आपको इनका कॉल और स्पेशली वीडियो कॉल अगर आप कांटेक्ट में हैं तो रिसीव हो सकता है। नंबर और डेट्स की फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं तो seven sixteen twenty five, nine eighteen twenty seven, three twelve twenty one thirty, two eleven twenty nine and twenty. ये नंबर, ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट हो सकते हैं आपके लिए, आपके पार्टनर्स के लिए या फिर आप दोनों के ब्यूटीफुल से प्यारे से कनेक्शन के लिए।
ओके, new moon है तो मूनोलॉजी डेक तो बनता है। हम चेक कर रहे हैं मूनोलॉजी डेक से क्या आ रहा है new moon पर। लो, डेक अपने आप बहुत कुछ कह रहा है। It's time to take action. बहुत जल्दी आपके पर्सन जो है ना एक्शन लेने वाले हैं आपको लेकर। Look at the bigger picture. आपका कोई बड़ा गोल एकदम से अचीव होने वाला है। सरेंडर टू द डिवाइन. आपके लिए guidance है कि आपको बस डिवाइन को सरेंडर करना है, मेडिटेट करना है, कंटेम्पलेट करना है और डेफिनेटली आपके पर्सन अब आपकी तरफ एक्शन लेने वाले हैं। ठीक है, एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड. अभी भी कुछ एडजस्टमेंट्स यहाँ पर ज़रूरी हैं। सभी काम एकदम से नहीं बनेंगे, लेकिन सिचुएशन पहले से बेटर और इम्प्रूव होती हुई दिखाई देती है। पाइसिस एनर्जी स्ट्रांग है, सेजिटेरियस एनर्जी स्ट्रांग है, Gemini, Libra and Aquarius energies भी यहाँ पर स्ट्रांग है। मैं चेक कर रही हूँ new moon पर डिवाइन आपको क्या guidance देना चाहती है। ठीक है, take your life, enjoy it. जैसी भी है लाइफ उसको एंजॉय करें। Your truth is personal to you. अपने सीक्रेट्स अपने तक रखें। Take action without expecting a reward. आपके पर्सन भी आपकी तरफ एक्शन ले रहे हैं और अगर कोई एक्शन है जो बहुत टाइम से आप सोच रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं, आपको लगता है कि उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो ले लो यार, क्योंकि डिवाइन कह रही है कि बिना रिवॉर्ड को एक्सपेक्ट किए एक्शन लो। Take action on your ideas, again the same thing. Love and respect yourself. ठीक है, तो सेल्फ लव करना बिल्कुल ना भूलें। new moon की ब्लेसिंग्स चेक कर लेते हैं क्या आ रही है आप दोनों के लिए, आप दोनों के प्रिटी से कनेक्शन के लिए। एंड ब्लेसिंग्स है ब्लेसिंग्स ऑफ लॉन्ग लाइफ। अगर कोई हेल्थ को लेकर परेशान है तो यहाँ पर दक्षिणा काली का लॉन्ग लाइफ का message आ रहा है। आद्या काली का your life will be full of light and happiness. Okay, Nataraj का ब्लेसिंग्स ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग। ठीक है, तो अगर आप क्रिएटिविटी से लाइफ में फेमस होना चाहते हो, कुछ अचीव करना चाहते हो, तो डेफिनेटली अब आपकी लाइफ में राइट टाइम पे राइट टाइम आ चुका है और आप राइट ट्रैक पर हो। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं कि फाइनली इमीडिएटली आप दोनों के कनेक्शन में क्या होने वाला है। फ्रेंड्स, अगर रीडिंग पसंद आ रही है, guidance और एडवाइस पसंद आ रहे हैं, तो प्यारे प्यारे से हार्ट कमेंट बॉक्स में ज़रूर सेंड करें, वीडियो को लाइक करें, औरों को शेयर करें। ठीक है, एंड ऑब्वियसली आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं, उनकी कंप्लीट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप जाएं, जाकर चेक करें, ईजिली व्हाट्सएप करें और अवेलेबल स्लॉट पर अपना सेशन बुक कराएं। फ्रेंड्स, यहाँ पर seven of swords, wheel of fortune की energies है, तो लक आपके साइड है और डेफिनेटली कोई कार्मिक साइकिल ओवर हो रहा है एंड आप दोनों के कनेक्शन में एक न्यू साइकिल की न्यू बिगनिंग है। सेवन ऑफ सोर्ड्स, ये पर्सन ना आपको काफ़ी स्टॉक करने वाले हैं, आपके बारे में सोचने वाले हैं, आपको कॉल या message कर सकते हैं seven to ten hours, seven to ten days या फिर सेवन टू टेन मिनट्स में जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों का रिकन्सिलिएशन हो सकता है, कॉल या message आप लोग रिसीव कर सकते हो, रोमांटिक साइकिल की शुरुआत हो सकती है एंड स्ट्रांगली फीलिंग दैट कि लक आपकी साइड है, तो ऐसे में इस new moon पर जो भी आप चाहोगे वो मैनिफेस्ट कर लोगे। तो ऐसे में आप लोगों के लिए guidance ये है कि जो चाहते हो ना रियल में वही सोचो, ऐसा ना हो आप लोग ऊट पटांग और नेगेटिव सोचो और वही मैनिफेस्ट कर लो, ये सब नहीं करना आपको। Okay friends, thank you so much for watching, may God bless you, take care.